Hello guys, welcome to knowledge decoder. और ये जो क्लास होने वाला है ये है अपना STATISTICS का पार्ट टू, ठीक है। अगर पार्ट वन की बात करो तो पार्ट वन में हम लोगों ने सॉल्व किया था कि माध्य किस तरीके से निकालते हैं, जो डायरेक्ट मेथड होता है, जो प्रत्यक्ष विधि होती है, उस तरीके से हम लोग किस तरीके से मेजर करते हैं, किस तरह से कैलकुलेट करते हैं हम लोग माध्य को, ठीक है। तो जो आज का क्लास होने वाला है ना, उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे जो अगला विधि है, ये इसका दूसरा विधि का नाम है क्या, कल्पित माध्य विधि या लघुरीति विधि, कल्पित माध्य विधि या लघुरीति विधि, ठीक है। तो चलिए इसको डिस्कस करते हैं, देखते हैं क्या सीन है, इसका क्या मेथड होता है, क्या फंडा होता है। तो सबसे पहले तो ये समझो कि ये आया क्यों। अरे भाई हमारे पास एक मेथड तो था ही सॉल्व करने का, हमारे पास एक मेथड था सॉल्व करने का, क्या, डायरेक्ट मेथड, डायरेक्ट मेथड या प्रत्यक्ष विधि सॉल्व करने का था। तो सर ये लाने की क्या जरूरत पड़ी, हम लोग उसी से काम कर लेते हैं, इसको क्या हम लोग काहे तीन मेथड पढ़ना पड़ रहा है। तो ये चीज समझो, यही चीज लिखा हुआ है नीचे देखो, यदि दिए गए वितरण में एक्स आई एफ आई के मान बड़े हो तो डायरेक्ट मेथड से माध्य निकालना काफी कठिन हो जाता है। देखो जब डायरेक्ट मेथड हम लोग डिस्कस कर रहे थे तो क्या होता था, sigma X I F I divided by sigma F I. तो समझ लो एक तो मल्टीप्लीकेशन करना अगर बड़ा है, मतलब सब चीज अगर मान लो कोई भी वैल्यू बहुत बड़े बड़े वैल्यू है तो उसको मल्टीप्लाई करने में फिर ऐड करने में there would be tough, समझ रहे हो ना, टफनेस लेवल जो है ना वो आपका जो है ना बहुत हेक्टिक हो जाता है कैलकुलेशन वहां पे, ठीक है। हेक्टिक मतलब होता है कठिन हो जाता है कैलकुलेशन करना। तो इसलिए बोला कि भाई कि चलो भाई अगर कैलकुलेशन को आपको इजियर बनाना है, इजी बनाना है, तो आप क्या करो, ये मेथड लगा लो, कल्पित माध्य विधि या लघु रीति विधि लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम लोग चलो भाई कोई दिक्कत नहीं, हम लगा लेते थे। ऐसी स्थिति में माध्य प्रकलित करने के लिए कल्पित माध्य विधि का प्रयोग किया जाता है कि जब देखता है कि वैल्यू बहुत बड़ी बड़ी है और we can not solve by the using of first equation, I think प्रत्यक्ष विधि वाला इक्वेशन, तो हम लोग कौन सा यूज करेंगे, कल्पित माध्य विधि या लघु रीति विधि, ठीक है। तो देखो सबसे पहला जो इस तरह देखो, इस तरह कार्यकारी चरण ऐसे तो कोई मतलब नहीं है, डायरेक्ट क्वेश्चन से बताता हूँ कि किस तरह से आपको सॉल्व करना और क्या क्या फॉर्मूला आपको याद रखना है, ठीक है। देखो इसमें जो फॉर्मूला आपको याद रखना बस ये याद रखो, ठीक है। वहां पे अगर आप प्रत्यक्ष विधि की बात करते हो तो एक्स बार बराबर क्या होता था, हमको जैसे बता दो, एक्स बराबर एक्स बार से होता sigma X I F I divided by sigma F I होता था, ठीक है। लेकिन जब आप लघु रीति विधि या कल्पित विधि का जब फॉलो कर रहे हो, इस रूल को जब अप्लाई कर रहे हो, तो आपको ये फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, एक्स बार बराबर A plus sigma F I D I by sigma F I. यहां एक हर एक टर्म में बताऊंगा कौन क्या है। एक्स बार तो समझ में आता ही है, एफ आई तो समझ में आता ही है, हम आपको ए और डी बताएंगे क्या होता है, क्वेश्चन से समझाऊंगा ये ए और डी क्या है, ठीक है। जैसे तो क्वेश्चन से समझो सीधा, <clears throat> किसी फैक्ट्री के 50 मजदूरों की दैनिक मजदूरी नीचे बारंबारता सारणी में दी गई है, ठीक है। कल्पित माध्य विधि का प्रयोग करते हुए इन मजदूरों की औसत दैनिक मजदूरी ज्ञात कीजिए। देखिए क्वेश्चन आपके पास गिवन है, हाँ अगर यहाँ पे कोई मेथड नहीं दिया रहता, ये नहीं बोला रहा था कि आप कल्पित माध्य विधि का ये सब नहीं लिखा था, आप डायरेक्ट मेथड यूज कर सकते थे। लेकिन यहाँ तो लिख दिया भाई कि कल्पित माध्य विधि का प्रयोग करते हुए आपको निकालना है, तब तो आपको यूज करना ही पड़ेगा। कौन सा फॉर्मूला, ये फॉर्मूला, ठीक है। अब देखो तो जो पहले गिवन है वो लिख लो, ये आपको गिवन था सौ वर्ग अंतराल, तो वो लिख लो। सबसे पहले दैनिक मजदूरी लिख लिए, ठीक है, पहला हम लोग कॉलम में इसको कॉलम बोलते हैं। दूसरा में क्या लिखा था, बारंबारता, वो भी लिख लो, एफ आई लिख लो, ठीक है। अब एक्स आई के लिए क्या बताया था कि जब इस तरह के कुछ सीन बन रहा हो, 100 120 वर्ग अंतराल दिया हो, तो एक्स आई निकालने का सिंपल सा मेथड है, 100 प्लस 120 डिवाइडेड बाय 2, तो कितना हो जाएगा 220 डिवाइडेड बाय 2 अगर करते हो तो हो जाएगा 110। देखो 110 लिखा है, वही चीज करोगे, वही चीज करोगे आराम से, तो यहां से आपको एक्स आई मिल जाएगा, ठीक है। तो फॉर्मूला अगर देखो, माध्य एक्स बार बराबर A plus sigma F I D I by sigma F I, ठीक है, ये चीज था। तो अब टर्म समझने वाली चीज, ये ए क्या है, देखो ए होता है ना एक्स आई का मध्य बिंदु, ये चीज याद रखो, ए जो होता है वो एक्स आई का बीच वाला आप बोल सकते हो, एक्स आई का बीच वाला, ठीक है। ये क्या होता है एक्स आई के बीच, जैसे देखो मान लो कि यहां से आप लोग एक्स आई निकाले, 110 निकाले, 130 निकाले, 150 निकाले, 170 निकाले, 190 निकाले, तो आप ये बताओ कि इनके बीच में कौन सा है, 185 तो है, 110, 130, 150, 170, 190, तो बीच में कौन 185 तो है भाई, इसके ऊपर भी दो है, इसके नीचे भी दो है, मतलब बीच में तो हमारा 185 है। तो यही ए जो होता है ना, यही होता है, ए होता है अपना क्या कि जो हम लोग एक्स आई जो होता है, एक्स आई के जो बीच में होता है, एक्स आई के जो बीच में होता है, अगर ये है इसके बीच में कौन सा 150 है तो हम 150 ले लिए। ये समझ में आ गया क्या हो गया, ए कुछ नहीं होता, एक्स आई जो लिखते हैं उनके जो बीच में पड़ता है वही हमारा ए होता है, ठीक है। अब बताओ एफ आई तो क्लियर था ही, तो डी आई क्या है, देखो डी आई का फॉर्मूला होता है, लिख लेना, डी आई बराबर एक्स आई माइनस ए, यहां भी लिखा होगा देख लो, जैसे A plus sigma F I D A by sigma F I, A तो मैं आपको बता दिया, ए क्या होता है एक्स आई का बीच में जो होगा वही होगा ए। डी आई क्या होता है, देखो डी आई होता है एक्स आई माइनस ए, यहां से देखो समझ में आएगा, डी आई क्या होता है X I minus A. Actually जो फाइनल फॉर्मूला आपको लाना है तो वो क्या होता है A plus sigma F I D A by sigma F I. तो जब आप देखते हो दैनिक मजदूरी तो वर्ग अंतराल निकाल लिए, मजदूरों की संख्या निकाल ली, एक्स आई निकाल लिए। फॉर्मूला में हमको ए नहीं गिवन था तो ए हम लोग एक्स आई के बीच वाले से निकाल लिए। फिर हमको निकालना है डी आई, इसके लिए हम एक अलग कॉलम बनाए। डी आई का फॉर्मूला होता है X I minus A, it means क्या, एक्स आई कितना एक सौ दस, और माइनस ए एक सौ पचास, तो एक सौ दस माइनस एक सौ पचास कितना होगा, माइनस चालीस। थोड़ा सा कलर चेंज कर लो क्या, रुको। फिर से अगर दूसरा देखो, एक्स आई माइनस ए की बात करो, एक्स आई कितना था बताओ दो, एक सौ तीस माइनस एक सौ पचास करोगे तो माइनस ट्वेंटी होगा। फिर एक्स आई माइनस ए करो, एक्स आई कितना था बता दो जल्दी से, 150 और ए भी 150 था तो क्या हो जाएगा, जीरो। इस तरीके से आप X I minus A, X I minus A करके आप डी निकाल ले जाओगे। अब जो फॉर्मूला में होता है sigma F I D I, F I A वाला हो गया, डी आई ए वाला होगा, इस दोनों को मल्टीप्लाई करके आपको सीधा यहां लिखना है एफ आई डी आई. फिर मस्त मल्टीप्लाई करके लिखते चले गए। इसमें है summation of F I D I, मतलब जितने भी आप एफ आई डी आई निकाले हो ना सबको ऐड करोगे तो कितना हो गया, माइनस टू फोर्टी, ठीक है। फिर क्या है अपना summation of F I, summation of F I कौन सा हमको बता दो, ये एफ आई था, इसका समेशन मतलब सबका एडिशन किए तो 50 आया, मस्त वैल्यू पुट किए तो आपका आंसर कितना आ गया 145.20। ये समझ में आ गया क्वेश्चन, कुछ करना नहीं है भाई, बस फॉर्मूला है, बस ए टर्म समझना क्या, एक्स आई के बीच वाला को बोलते हैं, डी आई होता है एक्स आई माइनस ए, फिर तो पहले वाला ही सब चीज है, आराम से कैलकुलेशन वाला जो भी पार्ट है तो सेम ही है हर का, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या है समझना, नीचे दिए गए वितरण में किसी मोहल्ले के विभिन्न बच्चों का जेब खर्च रुपये में दिया गया है, यदि उनका माध्य जेब खर्च 18 रुपया हो तो एफ का मान ज्ञात कीजिए। देखो सिंपल सी बात है भाई, क्वेश्चन में माध्य गिवन कर दिया है तो आपको निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं एक्चुअली यहाँ पे हम लोग किस मेथड डिस्कस कर रहे हैं, हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कल्पित माध्य, है ना, कल्पित माध्य हम लोग यूज कर रहे हैं कि जिससे हम लोग का प्रॉब्लम ना हो। ऐसा तो कुछ बोला नहीं है सच, लेकिन यहाँ पे हम लोग यूज कर रहे हैं कौन सा, कल्पित माध्य, ठीक है। देखो अब ध्यान से, सबसे पहला पॉइंट जो मैं बोलूंगा, सबसे पहला पॉइंट जो है तो, तो लिख ही लो पहले भाई, ये दैनिक जेब खर्च लिख लिए, फिर बच्चों की संख्या मतलब एफ आई लिख लिए, फिर आपको निकालना होता है एक्स आई। एक्स आई के निकालने का रूल है eleven plus thirteen divide by two twelve, तेरह प्लस पंद्रह डिवाइड बाय टू कितना हो जाएगा चौदह, क्योंकि देखो पंद्रह दस तेईस, पंद्रह दस पच्चीस तीन अट्ठाईस बटा दो चौदह हो जाएगा। इस तरीके से आप लोग हर एक जो दैनिक जेब खर्च उससे आप एक्स आई निकाल लोगे, मस्त, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन जब कल्पित माध्य विधि मेथड से जब आप सॉल्व कर रहे हो, कल्पित माध्य जो विधि है अगर उससे आप सॉल्व कर रहे हो तो वहां आपको डेफिनेटली जो फॉर्मूला यूज करते हो वहां पे ए की जरूरत होती है। तो ए कैसे निकालते हैं, तो मैं ए बताया था एक्स आई जो होगा उनका बीच वाला, मतलब देखो ये तीन, ये तीन, इधर भी तीन, तो मतलब क्या ये जो बीच वाला है यही हमारा क्या है कल्पित माध्य या ए बोल लो, ठीक है। फिर आपको निकालना होता है डी आई, डी आई होता है एक्स आई माइनस ए, फिर से अगेन एक्स आई ये था बारह, अब माइनस अठारह तो माइनस छह, चौदह माइनस अठारह तो माइनस चार, सोलह माइनस अठारह तो माइनस टू। इस तरीके से आप काम करते हुए चले जाओगे।
फिर देखो फॉर्मूला में एफ I D I होता है, फिर ये एफ आई है, ये डी आई है, आराम से F I D I multiply करते चले गए भाई, टोटल ओवरऑल करते चले गए, तो आपको जो एफ I D I आया वो आया minus forty plus two F, ठीक है। और जो समेशन ऑफ एफ आई करोगे, सबको जोड़ोगे, वो आएगा फोर्टी फोर प्लस एफ। बस आप कल्पित माध्य विधि वाला मेथड का जो फॉर्मूला होता है वो, वो बस आपको लगाना है। कौन सा formula? A plus sigma F I D I बस सिग्मा एफ आई, ठीक है। अब देखो माध्य कितना दिया था क्वेश्चन में, अठारह रुपया, तो अठारह लिख लिए, और ए भी आया हमारा कितना, एक्स आई का बीच वाला अठारह plus sigma F I D I minus forty plus two F by sigma F I forty four plus F. मस्त इसको सॉल्व किए, ये, ये तो मान लो कट ही जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो आपका एफ कितना आ गया ट्वेंटी, ठीक है। क्वेश्चन की अगर बात करो तो आई थिंक क्वेश्चन में आपको एफ ही का मान ज्ञात करना था, तो आ गया आपका ट्वेंटी, यही आपका आंसर है, ठीक है। तो ये आपका जो कल्पित विधि, जो लघु रीति विधि है, वो आपका क्रिस्टल क्लियर होगा किस तरीके से हम लोग डील करते हैं। कुछ करना नहीं होता भाई, एक ही फॉर्मूला है, A plus sigma F I D है, बस सिग्मा एफ आई मस्त लगाना है, आपको आंसर मिलेगा ही मिलेगा। एक क्या है, जो एक्स आई निकालते हो उसके जो बीच वाला है, और डी आई होता है एक्स आई माइनस ए, ठीक है। तो ये चीज आपको क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा। तो ये अपना मेथड टू डिस्कस कर लिए, और जो नेक्स्ट वीडियो आ रहा है ना वो हम लोग मेथड थ्री जो उसका पद विचलन विधि होता है वो डिस्कस करेंगे अच्छे से, ठीक है। तो चलो आज का वीडियो इतना रखता हूं, और यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, अगर मजा आया होगा ना तो यार कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि यार कितना मजा आया आपको, है ना। क्योंकि यार जब आप लोग कमेंट करते हो तो हम लोग को अच्छा लगता है, और यार बंदे को नहीं लाते आप लोग यार, केवल पढ़ ले तो चले जाते हो यार। बंदे को लोग यहाँ जो आईआईटी और एनआईटी के बंदे क्यों आए पढ़ाने के लिए, क्योंकि आप लोग का पूरा बेस से कंसेप्ट पूरा क्लियर हो जाए, ठीक है। तो आप यार जितने बंदे को लाओगे ना उतना फ्रिक्वेंटली, उतना जल्दी जल्दी मैं लेक्चर डालूंगा, ठीक है। और नीचे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मैंने दिया हुआ कमेंट बॉक्स में, वहां पे जाकर व्हाट्सएप ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लेना। उस ज्वाइन करने से क्या होगा ना, वहां मैं टोटल आपका डाउट्स है वो टोटल सॉल्व करता हूं, और मैं अपनी तरफ से वहां पे क्वेश्चंस प्रोवाइड कराता हूं, ठीक है। चलो ओके, थैंक्स।